वीडियो में बात कर लेते हैं irb infrastructure की, क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आईआरबी में आप देख रहे होंगे स्टॉक में कंसिस्टेंट ड्रॉप डाउन मोमेंटम देखने को मिल रहा है। आज बड़ी तेजी के साथ फॉल था 10% के आसपास और स्टॉक अब सपोर्ट लेते हुए नजर आ रहा है 50 के आसपास। अब यहाँ पे कुछ फॉर्मेशन समझ लेते हैं, फिर आपको ज़्यादा बेहतर क्लियर होगा। यहाँ पर अगर आप देखें, पहले इसको वीकली टीएफ पे देखें तो आपको एक अंदाजा लग जाएगा कि फॉल क्यों बनते हुए जा रहे हैं इतने ज़्यादा। वीकली टीएफ पे अगर आप देखेंगे स्टॉक में, तो स्टॉक ने यहाँ कहीं से बड़ा मूव पकड़ा था ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त से। स्टॉक का प्राइस अब ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के अराउंड था, वहाँ से स्टॉक ने भागना शुरू किया और स्टॉक ने यहाँ पे वन एट्टी परसेंट के अराउंड के रिटर्न्स बुक हुए थे स्टॉक में। चलता गया, काफ़ी लंबा चला और यहाँ पे ये एक बड़ा मूव था, दो तीन हफ्ते तो ये काफ़ी अच्छा चला था। अब यहाँ पे भागता तो जा रहा था, ये आपको दिख रहा है सारी एक बुलिश कैंडल दिख रही है और बियरिश कैंडल एक आध हैंगी बट उतनी इफेक्टिव नहीं रही वो, क्योंकि बियरिश कैंडल तब होती हैं और बियरिश मोमेंटम तब रहता है जब दो चार कैंडल हो, और वो तब होता है जब करेक्शन का फॉर्म हो। तो यहाँ कहीं आपको इतने पूरे रेंज में करेक्शन कहीं दिखाई दिया, कहीं भी करेक्शन था ही नहीं, स्टॉक स्टॉक तेजी के साथ ऊपर भाग रहा था। हालांकि और यही स्टॉक अगर एक स्लो मोमेंटम के साथ जाता और करेक्शन लेते हुए जाता तो स्टॉक का प्राइस आज भी 50 के आसपास या 50 के नीचे ही होता, बट ये इतनी तेजी से भागता हुआ गया, इसीलिए ये करेक्शन का फॉर्मेशन में बदल गया। अब यहाँ पे आप देखें स्टॉक को, तो स्टॉक ने यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है अब, क्योंकि ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है नीचे। ये वाली ट्रेंड लाइन यहाँ से बनी, यहाँ सपोर्ट था, यहाँ भी सपोर्ट है, यहाँ सपोर्ट था, तो यहाँ भी सपोर्ट बनते हुए रहेगा। ऊपर की ट्रेंड लाइन की बात करें यहाँ पे तो ये रेजिस्टेंस फेस कर रही है, ये दो तीन बार यहाँ भी फेस करा, यहाँ भी। अब बात आती है कि यहाँ से सपोर्ट लेके क्या ये रिवर्सल देगा। अब यहाँ पे सपोर्ट लेके रिवर्सल का मोमेंटम फिलहाल के लिए तो नहीं लग रहा है, नो डाउट। यहाँ पे सपोर्ट लेगा तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट बनेगा, यहाँ पे साइकोलॉजिकल लेवल 50 भी है, तो यहाँ पे सपोर्ट लेता है तो थोड़ा सा ऊपर की दिशा में बढ़ सकता है, बट कोई ज़्यादा मोमेंटम एक्सपेक्ट मत करिए। यहाँ से जाएगा तो 55 and maximum maximum to the 60, क्योंकि अगर एक रिकवरी आती है तो यहीं तक आएगी और उसके बाद फिर से स्टॉक धीरे धीरे नीचे की दिशा फिर से पकड़ेगा, क्योंकि करेक्शन अभी स्टॉक में बाकी है। अब यहाँ पे अगर 50 का लेवल कल ब्रेक होता है, बाय एनी मींस अनस्टेबिलिटी रहती है, अगर रिकवरी नहीं दिखती है, कल भी सेल ऑफ दिखता है मार्केट में, या फिर आने वाले नेक्स्ट वीक में फिर से अगर फॉल बनता है आईआरबी में, तो अगर यहाँ पे 50 का लेवल ब्रेक होता है तो अपना नेक्स्ट सपोर्ट होगा यहाँ पे 47 के अराउंड। फर्दर फॉलिंग पे अपना सपोर्ट बनेगा यहाँ पे 44 के आसपास और फिर नीचे की दिशा में 40। डेफिनेटली ये 40s के लेवल सारे टेस्ट करेगा, क्योंकि स्टॉक काफ़ी तेजी के साथ ऊपर गया था, तो ये लेवल अभी टेस्ट होना बाकी है। तो यहाँ पे सपोर्ट अगर बनता है तो मे बी थोड़ा सा ऊपर की दिशा पकड़ेगा, बट ओवरऑल धीरे धीरे करके उसको नीचे ही आना हैगा, क्योंकि वीकली टीएफ अभी बियरिश हुआ नहीं है, बट होगा तो डेफिनेटली आएगा और टाइम लेगा फिर ऊपर जाने में, क्योंकि करेक्शन के बाद स्टॉक एक बड़ी रिकवरी में समय, समय लेता है। तो यहाँ पे वो आपको देखने को मिलेगा आने वाले दिनों में। तो ये तो हो गए नीचे के सपोर्ट अपने सारे। बात करें कि स्टॉक में एज इन ऊपर की दिशा में रेजिस्टेंसेस कहाँ रहने वाली हैं, तो रेजिस्टेंस आपकी एक तो 55 पे पड़ेगी ऊपर की दिशा में। फर्दर अगर और ऊपर जाएगा तो फिर यहाँ से कुछ अपनी ये रहेगी 58 के आसपास। तो ज़्यादा कुछ नहीं, दो ही रेजिस्टेंस अराउंड रहेंगी अपनी, जहाँ पे स्टॉक में थोड़ा सा अपवर्ड मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो होपफुली यहाँ मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.